हे गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल चटोरी बजार आज हम चटोरी बजार में बनाएंगे वरत में खाई जाने वाले साबुद्दाना के प्राठे तो चलो आएए देखते हैं हम इसको कैसे बनाते हैं साबुद्दाना प्राठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी साबुद्दाना ले लिया है और अब लिये हैं मैंने यहाँ पर पांचे आलो और उनको अच्छे से छील लिया है अब इन सभी आलों को में एक ग्रेटर से अच्छे से कस लूँगी फ्रेंड्स आपको यहां पर सिर्फ कसना ही है और आपको इनको हातों से मैस नहीं करना है क्योंकि अगर आप हातों से मैस करोगे तो इसमें कुठलिया रह जाएंगी जो बेलते समय बहुत परेशानी होईगी और पराठा अच्छे से नहीं बनेगा तो हम इन सभी आलू को अच्छे से कस लेंगे अब एक पराठ में हम साबुदाने के आठे को डाल लेंगे और इसमें सभी आलू को मिक्स करेंगे मैंने यहां पर फ्रेंड्स एक कटोरी साबुदाने का आठा लिया था तो एक कटोरी ही कसा हुआ आलू लिया है और अब हम इसको अच्छे से गूथ लेंगे अब हम इसमें डालेंगे सेंदा नमग, जीरा और काली मिर्च का पाउडर और फ्रेंड्स अगर आप कोई और भी मसाले खाते हो व्रेट में तो आप वो भी डाल सकते हैं और अब इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका एक पराठो के जैसा डो लगा लेंगे बिल्कुल ऐसा ही लगाना है जैसा हम के हूं के आटे का लगाते हैं और अगर आपके आलू में मोश्चर नहीं है तो आप थोड़ा सा पानी इसमें लगा लीजिए और जै पड़ी मेरा पूरा आटा ऐसे ही गुथ गया बिना पानी के तो वो आप देख लीजिए आप के आलू किस परकार के हैं अब हम आटे की एक के बाद एक सारी लोईया बना कर रख लेंगे और फ्रेंड्स ये वाला साबुदाने का आटा आप एक कड़ाई में भून कर पीस क रख लीजिए और आप इसको पूरे महिने के लिए श्टोर कर लीजिए इससे आपका वरेत में काम बहुत आसान हो जाएगा और जब आपका मन करे तब आप निकाल कर कुछ भी डिस बना लीजिए अब हम हलके हातों से इस प्राठे को बेलेंगे और बेलने के लिए आप सिंगाडे का आटा या समाके चावल के आटे एक असूखा आटा लगा कर भी इसको बहुत अच्छे से बेल सकते हैं और बेलते समेश के किनारे फट जाते हैं क्योंकि इसमें आलू और साबुदाना होता है तो आप इसको कोई भी अच्छी सेप देने के लिए इसको ढखकन से या किसी डबे से काट लीजिए और इसके जो चारों तरफ के किनारे बचेंगे तो ये सब किनारे आप दूसरे प्राठे में प्लीज इस्तेमाल कर लेना ये देखिए बन कर हो गए अच्छे से तैयार अब हम इसको सेख लेंगे सेखने से पहले फ्रेंड्स आप उतवे पर थोड़ा सा ओईल लगा लीजिए और फिर प्राठे को डालिए और फिर आप जो भी ब्रेट में ओईल का इस्तेमाल करते हो उसको दोनों तरफ से अच्छे से घी लगा कर और बिल्कुल धीमी आज पर अच्छे से से शेख लीजिए ये देखिए बन गया है न एकदम गोल्डर और आप एक के बाद एक ऐसे ही सारे पराठो को सेख लीजिए और आलू और साबुद्दाना होने की वज़े से इस पराठे को सेखने में ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि आलू में भी मौश्चर होता है और साबुद्दाने में भी तो इसमें थोड़ा टाइम एक्स्टर लगता है तो आप एक के बाद एक आराम से पराठो को बना कर तयार कर लेजिए ये देखिए फ्रेंड्स मेरे सारे पराठे बन करके तयार हो गए हैं और आप देख सकते हो कितना गोल्डन कलर आया है और आप इन पराठो को वरत में खाए जाने वाली सबजी के साथ राइते के साथ या फिर हरी चटनी के साथ भी खा सकते हो और मैंने जो यहां पर हरी चटनी बनाई थी वो भी वरत वाली ही है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक से रेंड सब्सक्राइब जरूर करें